नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल अभी अभी ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। जैसा कि दोस्तों, संविधान सभा का जो निर्माण हुआ था वह किन किन चरणों में हुआ था, इसके लिए मैंने एक लेक्चर बनाया था दोस्तों। इसके बाद मैंने कुछ एमसीक्यू सॉल्व कराए थे। उसी एमसीक्यू का यह पार्ट पार्ट दूसरा है, जिसमें हम देखेंगे कि विगत वर्षों में एग्ज़ाम में किस प्रकार से संविधान सभा से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पढ़ते हैं। सूची वन को सूची वाई से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। यह क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसमें पहला है संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष। अध्यक्ष तो सबको पता है दोस्तों, संविधान सभा के पहले अध्यक्ष या अस्थायी अध्यक्ष थे वह थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। पर यहाँ बोला है दोस्तों, थोड़ा ध्यान रखिएगा, संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो आंसर होगा, संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष जो थे दोस्तों, संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष थे वो थे एच सी मुखर्जी साहब। कौन थे दोस्तों? एच सी मुखर्जी। प्रारूप समिति के एकमात्र, ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ कांग्रेसी सदस्य बोला है, प्रारूप समिति के एकमात्र कांग्रेसी सदस्य जो थे दोस्तों वह थे के एम मुंशी साहब। राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के जो सदस्य थे दोस्तों वह थे वी टी कृष्णामाचारी। और संघ समिति के जो अध्यक्ष थे दोस्तों, संघ समिति बोला, ध्यान रखिएगा दोस्तों, संघ समिति के जो अध्यक्ष थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर प्रारूप समिति के अध्यक्ष बोले तो ध्यान रखिएगा पंडित सॉरी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। और यदि बोले प्रारूप समिति के एकमात्र मूल कांग्रेसी कांग्रेसी सदस्य वो होंगे के एम मुंशी साहब। तो इस प्रकार से देखें सही जोड़ी जो बनेगी, पहले का होगा, पहले में आएगा चौथा, बी में आएगा तीसरा, सी में आएगा पहला और डी में आएगा दोस्तों दूसरा। इस प्रकार से हमारा जो आंसर होगा दोस्तों, पहला तीसरा पहला दूसरा, तो इस प्रकार से जो आंसर रहेगा दोस्तों वह रहेगा option number B. Next question देखते हैं दोस्तों, संविधान सभा के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन और काफ़ी आया हुआ है। संवैधानिक सलाहकार जो थे वह थे कौन दोस्तों? बी एन राव। क्या होगा हमारा जवाब? बी एन राव। और आपको पता होना चाहिए बी एन राव का जो पूरा नाम है Benegal Benegal Narasimha Rao. B N Rao का पूरा नाम है बेनेगल बेनेगल नरसिंह राव। क्या है दोस्तों? बेनेगल नरसिंह राव। ये संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। यदि क्वेश्चन पूछता प्रारूप समिति के अध्यक्ष तो हमारा जवाब होता दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और यदि बोलता दोस्तों संविधान सभा के पहले स्थायी अध्यक्ष तो हमारा जवाब होता दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और यदि बोलता दोस्तों के एम मुंशी के साथ बारे में एक कथन है कि ये प्रारूप समिति के एकमात्र कांग्रेसी सदस्य थे। प्रारूप समिति के एकमात्र कांग्रेसी सदस्य बोले तो वो होंगे के एम मुंशी साहब। तो इस प्रकार से जो हमारा जवाब होगा दोस्तों वह होगा B N Rao. Next question, भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप किसने तैयार किया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। प्रारूप समिति का प्रथम प्रारूप जो तैयार करने वाले व्यक्ति थे वह थे हमारे बी एन राव साहब। प्रारूप समिति सॉरी प्रथम प्रारूप जो तैयार किया था संविधान का, और इसी प्रारूप को संविधान के लिए कितना अच्छा है इसके लिए प्रारूप समिति का गठन किया गया था और जिसके अध्यक्ष थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर. पर यहाँ पर दोस्तों बात है प्रारूप किसने तैयार किया था, तो आपका होगा बेनेगल नरसिंह राव, मतलब दोस्तों B N Rao. Next question देखते हैं, भारत का संविधान पूर्ण रूप से बनकर तैयार कब हुआ था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। संविधान पूर्ण रूप से बनकर जो तैयार हुआ था दोस्तों वह हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसी कारण 26 नवंबर को विधि दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन संविधान को अंगीकृत और आत्मार्पित भी किया गया था। तो यह दोस्त यह डेट ध्यान रखना। जबकि संविधान हमारा लागू कब हुआ था, तो जवाब होगा हमारा 26 जनवरी 1950। तो इस प्रकार से क्वेश्चन होगा। पूर्ण रूप से बनकर जो तैयार हुआ था वह हुआ था हमारा दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत कब किया गया था? दोस्तों जैसा कि मैंने बताया अंगीकृत कब किया गया था संविधान सभा द्वारा, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों वह अंगीकृत किया गया था, आत्मार्पित किया गया था, वह किया गया था दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। क्या दोस्तों जवाब क्या है हमारा? अंगीकृत, आत्मार्पित, ऐसे शब्द आए दोस्तों तो ध्यान रखिएगा जवाब होगा हमारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट को नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान कब लागू हुआ? ध्यान रखिएगा दोस्तों, अब बोला है भारतीय संविधान कब लागू हुआ, तो अब हमारा जवाब होगा दोस्तों 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि, क्वेश्चन काफ़ी इम्पोर्टेंट है दोस्तों, कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। दूसरा ऑप्शन है इस तिथि को 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में किया प्रारंभ किया था। ऑप्शन सी यह एक शुभ दिन था, इसका कोई लेना देना नहीं है। उपयुक्त में से कोई नहीं, ये भी नहीं होगा आंसर। 1942 की यह डेट है दोस्तों। आपको मैं बताना चाहूँगा थोड़ा सा कहानी कि जब कांग्रेस का एक अधिवेशन हुआ था, लाहौर अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता की थी पंडित जवाहरलाल नेहरू में, और यहाँ पर पूर्ण स्वाधीनता का लक्ष्य रखा गया था। और ध्यान रखना दोस्तों, रावी नदी के किनारे झंडा फहराया गया था। तो इस तिथि को ध्यान रखना दोस्तों, स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था 26 जनवरी 1930 को पहली बार स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। इसी कारण हमारा जवाब होगा दोस्तों, कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। इसी कारण दोस्तों 26 जनवरी 1950 को हमने संविधान को पूरी तरह से लागू किया गया था। जबकि संविधान को अंगीकृत और आत्मार्पित किया गया था, वह किया गया था दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इस प्रकार से हमारा जवाब होगा option number A. Next question देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान को अपनाया गया था। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। भारतीय संविधान को अपनाया गया था, भारतीय संविधान को संवैधानिक सभा द्वारा अपनाया गया था दोस्तों। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय संविधान को संवैधानिक सभा द्वारा अपनाया गया था। और संवैधानिक सलाहकार कौन थे दोस्तों? बेनेगल नरसिंह राव, जिसे हम बोलते हैं बी एन राव। तो इस प्रकार से जवाब होगा दोस्तों हमारा option number A. Next question देखते हैं।
भारतीय संविधान द्वारा भारतीय संविधान को स्वीकृत कब किया गया दोस्तों? ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। स्वीकृत कब किया गया? तो हमारा जवाब होगा दोस्तों स्वीकृत, आत्मार्पित, अंगीकृत कब किया गया दोस्तों? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इस प्रकार से हमारा जवाब होगा option number C. Next question देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? क्वेश्चन हम पढ़ चुके हैं दोस्तों, किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था दोस्तों? तो हमारा जवाब होगा संविधान सभा द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा दोस्तों? Option number A. Next question देखते हैं दोस्तों, भारत का संविधान अंगीकृत एवं अधिनियमित कब हुआ था? अंगीकृत और अधिनियमित कब हुआ था दोस्तों? तो आपका जवाब होगा जैसा कि मैंने बताया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, मतलब हमारा जवाब होगा दोस्तों option number C. Next question देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था। बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में जो निर्वाचन हुआ था, आपको मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, वर्ष 1946 में संपन्न संविधान सभा के प्रारंभिक चुनाव में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अविभाजित भारत के बंगाल प्रांत से निर्वाचित हुए थे। बाद में यह क्षेत्र पाकिस्तान में चले जाने के कारण डॉक्टर भारतीय गणराज्य के बम्बई प्रेसिडेंसी के पूना संसदीय क्षेत्र से उपचुनाव में निर्वाचित हुए थे और भारतीय संविधान सभा में आए थे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, हमारा जो जवाब होगा, हमारा जो जवाब होगा दोस्तों वह होगा Bombay presidency, option number B. Next question देखते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म और मृत्यु कब हुई थी? इस प्रकार के क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं दोस्तों, हमने तो पूरा पढ़ लेता है पर इस प्रकार के क्वेश्चन आएँगे तो थोड़ा हमें फैक्टों को ध्यान ही रखना होगा, डेट को ध्यान ही रखना होगा। भीमराव अंबेडकर साहब का जो जन्म हुआ था दोस्तों वह हुआ था अठारह सौ इक्यानबे में, जबकि इनकी जो मृत्यु हुई थी दोस्तों भीमराव अंबेडकर की, वह हुई थी 1956 में। क्या दोस्तों? 1956 में। इसके डेट में बता दूं, जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानबे को, 14 अप्रैल, 14 अप्रैल को अंबेडकर दिवस मनाया जाता है। चौदह अठारह सौ इक्यानबे को जन्म हुआ था, मध्य प्रदेश के महू शहर, महू में हुआ था इनका जन्म। तथा इनकी मृत्यु जो हुई थी दोस्तों वह हुई थी 6 दिसंबर। कब हुई थी दोस्तों? 6 दिसंबर 1956 को हुई थी और हुई थी दोस्तों दिल्ली में। तो यह दोनों क्वेश्चन ध्यान रखना। जन्म हुआ था 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानबे महू में, जबकि इनकी मृत्यु हुई थी 6 दिसंबर 1956 को दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात किसने की थी? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की जो बात की थी वह की थी मौलाना आज़ाद ने, ऑप्शन नंबर सी। और आप जानते होंगे दोस्तों, संविधान जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में सबसे कम उम्र के भी थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी, और यह हमारे देश के पहले शिक्षा मंत्री भी थे। तो 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी मौलाना आज़ाद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनैतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए? क्यों? तो ध्यान रखना, इस प्रकार की जो बात की थी वह की थी दोस्तों महात्मा गांधी ने। इनका मुख्य विचार था कि जो कंपनी, जो सॉरी, जो पार्टी जिस उद्देश्य के लिए गठित हो गई है, यदि उसके उद्देश्य खत्म हो जाए, भारत स्वतंत्र हो जाए, तो इस प्रकार के राजनीतिक दल को खत्म कर देंगे। यह बात कही थी महात्मा गांधी जी ने, पर खत्म नहीं किए। तो आज स्थिति देख लो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कैसी है। तो इस प्रकार से ध्यान रखिएगा दोस्तों, राजनीतिक दल के रूप में भंग कर देना चाहिए, यह कथन था महात्मा गांधी जी का। जयप्रकाश को नारायण को तो जानते ही आप जानते होंगे दोस्तों, जेपी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, किसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस की थी और कांग्रेस भारत का? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। किसने यह बात कही थी कि कांग्रेस सभा कांग्रेस की थी और कांग्रेस भारत का था? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत का, यह कथन पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त इतिहासकार ग्रैनविले ऑस्टिन, किसने कहा था दोस्तों? ग्रैनविले। क्या दोस्तों क्या होगा जवाब, क्या होगा दोस्तों? ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ग्रैनविले, ग्रैनविले ग्रेनविले ऑस्टिन ने यह बात की थी। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। और इन्होंने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक लिखी थी द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. ध्यान रखिएगा दोस्तों, द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पुस्तक में लिखा था संविधान सभा कांग्रेस की थी और कांग्रेस भारत का। इस कथन को बोला था ग्रेनविले ऑस्टिन ने। ध्यान रखिएगा दोस्तों, विंस्टन चर्चिल ने अर्धनंगा फकीर कहा था गांधी जी को दोस्तों। लॉर्ड माउंटबेटन तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस के तहत भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। तो इस प्रकार से जवाब होगा दोस्तों option number A. Next question जो हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं सदस्य थी? यदि आप मेरा पहला भाग देखे होंगे दोस्तों इसके एमसीक्यू के, तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि कुल महिलाएं सदस्य थी दोस्तों वह थी पंद्रह। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए होगा, फैक्चुअल क्वेश्चन है पंद्रह। जबकि आपसे पूछे टोटल संविधान में कितने अधिवेशन हुए, तो अधिवेशन ध्यान रखना दोस्तों टोटल बारह अधिवेशन हुए, और बारह यदि ऑप्शन में ना हो तो जवाब आपका दो होगा टोटल ग्यारह अधिवेशन। और वही ग्यारहवा अधिवेशन हुआ था दोस्तों, ग्यारहवा अधिवेशन छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो इस प्रकार से दोस्तों पहला पार्ट जो मैंने बताया था उसमें काफ़ी अच्छा आपका रिस्पॉन्स रहा दोस्तों। यदि आपके रिस्पॉन्स अच्छे होते दोस्तों तो मैं और भी वीडियो बनाऊंगा आपके लिए जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट होंगे। जय हिंद, जय भारत।